क्या हमें BLUECHIP SHARES, मतलब ऐसे शेयर जो आज के दिन इंडिया में टॉप शेयर्स है, उनमें क्या stop loss भी लगाना चाहिए या फिर उसमें सिर्फ averaging down करते जाना चाहिए? ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो आपने मुझे सबसे ज्यादा पूछा है। ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो हर एक रिटेल इन्वेस्टर के दिमाग में आया तो जरूर होगा। आज के इस वीडियो में हम डिटेल पे डिस्कशन करने वाले हैं इसी पॉइंट के ऊपर, और मैं अपना personal view with figures, with data, with complete analysis आप सभी को बताने वाला हूं। मेरा नाम है Anant Ladha, C F A, C A, C F P, L L B. Invest Aaj For Kal के ओपन फॉर ऑल टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, अगर अभी तक आप उसका पार्ट नहीं बने, Invest Aaj For Kal जैसे ही आप टेलीग्राम पे सर्च करेंगे आपको ये ओपन फॉर ऑल चैनल मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन। कुछ एक ऐसा पॉइंट्स आपको पता लगने वाला है जो शायद आपने कभी महसूस तो करा हो पर एक्सेप्ट ना किया हो। चलिए शुरू करते हैं। BLUECHIP SHARES, ऐसे शेयर्स जिसमें हमें इन्वेस्ट करके लगता है कि यार हम तो बिल्कुल सेफ हेवन में हैं, हमें यहाँ पे कोई टेंशन नहीं होने वाली। पर आज मैं आप सभी के सामने पहले कुछ फैक्ट्स प्रेजेंट करने वाला हूं, कुछ BLUECHIP SHARE का क्या हाल हुआ, उसके बाद हम समझेंगे क्या हमें इसमें stop loss लगाना भी चाहिए या फिर averaging down करते जाना चाहिए। पर पहले कुछ डेटा पे काम करने की जरूरत है। सबसे पहले कुछ ऐसे BLUECHIP SHARE की बात करते हैं जो 95% से ज्यादा करेक्ट हुए। मोर देन दैट, यहां पे तो मैं आपको कुछ अभी रिसेंट एग्जांपल देने वाला हूं। आपको जरूरत लगे ना, चाहे नाइंटीज हो चाहे अर्ली 2000 हो, कहीं पे भी जाके उस समय के BLUECHIP SHARES देखिएगा और देखिएगा कि क्या वो आज लिस्टेड भी है या नहीं। पर अभी के कुछ रिसेंट एग्जाम्पल जिनसे आप सभी कनेक्ट कर पाएंगे उन्हें डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहला और सबसे पसंदीदा BLUECHIP SHARE, एक ऐसा शेयर जिसमें रिटेलर्स ने दिल खोल के पैसा गंवाया है। पहला BLUECHIP SHARE Yes Bank, DHFL, Jet Airways, CG Power, नाम लेंगे तो नाम खत्म नहीं होंगे। जैन इरिगेशन, जैन इरिगेशन में तो मुझे पर्सनली भी पेन पता है क्योंकि मेरे काफी इन्वेस्टर्स भी इसमें फंसे हुए थे और उन्हें हर टाइम लगता था जब भी जैन इरिगेशन करेक्ट होता था उन्हें लगता था कि दिस टाइम इट्स डिफरेंट, अब ये बाउंस करेगा। इसके अलावा मैक्लॉइड रसल हो, बिल्ट हो, नाम खत्म ही नहीं होंगे, सिंटेक्स हो, इतने सारे, ये सारे ऐसे शेयर हैं जो कभी ब्लू चिप हुआ करते थे, बाद में कब वो काउ चिप और अननोन शेयर्स बन गए किसी को पता नहीं चला। जैन इरिगेशन से पर्सनली मेरा थोड़ा अटैचमेंट ज्यादा है क्योंकि मैंने इसे क्लोजली ट्रैक किया है। जैन इरिगेशन yes bank को समझने की कोशिश करते हैं। जैन इरिगेशन, जब जैन इरिगेशन अच्छा कर रहा था ना कि बहुत अच्छा कर रहा है, one of the favourite share है, उस समय प्रमोटर्स की होल्डिंग थी 31%, mutual funds की होल्डिंग थी 3.35%, 54 परसेंट एफ के पास था और बाकी चार से साढ़े चार परसेंट था रिटेलर्स के पास। जब ये करेक्ट होता गया ना, रिटेलर्स को लगा कि ये है एक BLUECHIP SHARE, हम तो करेंगे इसमें एवरेजिंग, वो एवरेजिंग पे averaging, averaging पे averaging करते गए और अब आज के दिन इसका हाल देखें तो प्रमोटर का स्टेक 28.6 परसेंट पे टूट चुका है, mutual funds zero percent, F I I nine percent के आसपास है और बाकी सारा का सारा 55 परसेंट से ऊपर है रिटेलर्स के पास। रिटेलर्स तो लगे रहे कि यार ये शेयर एक BLUECHIP SHARE है, मल्टी बैगर होने वाला है, मैंने जो पैसा जैन इरिगेशन से खोया है वो मैं कमाऊंगा भी जैन इरिगेशन से। वो जैन इरिगेशन के पीछे पड़े रहे, एफ आई आई वहां से निकलता रहा, प्रमोटर्स निकलता रहा, mutual funds निकल गए, बट रिटेलर्स बेचारे BLUECHIP SHARE के पीछे पड़े ही रहे। नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं सिंटेक्स। जब सिंटेक्स अच्छा कर रहा था 34 परसेंट था प्रमोटर स्टेक, 12 परसेंट के आसपास था mutual fund का, 33 परसेंट था एफ आई एस का और बेचारे रिटेलर्स का था 8 परसेंट। जब सिंटेक्स गिरना स्टार्ट हुआ, रिटेलर्स को लगा कि ये वापस से है BLUECHIP SHARE. देखिए यहां पे मेरी कुछ बातें शायद आपको बुरी लग जाए, पर कुछ ऐसे प्रिंसिपल्स के बारे में हम बात करने वाले हैं जो आपको हमेशा काम आएंगे। आज नहीं तो कल आप सभी इस वीडियो के लिए हमें याद जरूर करेंगे। सिंटेक्स की बात करें, सिंटेक्स में प्रमोटर का स्टेक 5 परसेंट से नीचे जा चुका था, mutual fund F I I zero है आज के दिन, और रिटेलर्स 80 परसेंट से ऊपर रिटेलर्स ने इसमें इन्वेस्ट कर रखा है। रिटेलर्स को अभी भी लग रहा है कि जो मैंने loss सिंटेक्स के किया है ना, सिंटेक्स से ही निकालेंगे, और रिटेलर्स बेचारे averaging down, averaging down, averaging down करते रह गए और F I I, mutual funds हर कोई इस शेयर को छोड़ के जा चुका, पर बेचारे रिटेलर्स तो इससे ब्लू चिप समझ के अभी भी होल्ड कर रहे हैं। नेक्स्ट शेयर की बात करते हैं McLeod Russel. McLeod Russel promoters का 46 परसेंट स्टेक था, mutual funds का 2 परसेंट के आसपास, एफ आई आई 35 परसेंट और रिटेलर्स का 10 परसेंट से नीचे हुआ करता था जब मैक्लॉयड रसल अच्छा हुआ करता था। मैक्लॉयड रसल ब्लू चिप से काउ चिप बनता गया। प्रमोटर ने अपना स्टेक 25.8 परसेंट कर दिया, mutual funds और एफ आई आई ने ऑलमोस्ट जीरो कर दिया और रिटेलर्स बेचारे 57 परसेंट से ऊपर स्टेक मैक्लॉयड रसल में कर चुके हैं। ये कहानी है बाकी सारे शेयर्स की। कोई सा भी एक ऐसा BLUECHIP SHARE उठा लीजिए जिसको आप नाम नहीं जानते ना, हर एक रिटेलर उसमें फंसा होगा और रिटेलर का उसमें काफी बार averaging down करके एक बड़ा इन्वेस्टमेंट रखा होगा। अब यहां से इससे पहले कि हम आगे कंसेप्ट पे चले और कुछ इंपॉर्टेंट चीजें समझना शुरू करें, अगर अभी तक आपके पास डीमैट नहीं है, डिस्क्रिप्शन में डीमैट अकाउंट ओपनिंग्स और प्राइवेट चैनल पर जुड़ने का प्रोसेस भी है। उसी के साथ साथ अगर आपको लगे यूजफुल तो आप ज्वाइन बटन membership कंसिडर कर सकते हैं। मेंबर्स को हम काफी एडिशनल चीजें सिखाने की कोशिश करते हैं, आपके लिए यूजफुल हो सकता है। अब बात करते हैं प्रिंसिपल की। देखिए जब आपने एक रूल बना लिया है, देखिए मेरा पर्सनल रूल है कि मैं stop loss फॉलो करूंगा। अगर आप stop loss फॉलो कर रहे हैं और मेरे टारगेट रिटर्न्स होते हैं जो मैं फॉलो करने की कोशिश करता हूं, रेदर जब तक कोई शेयर अप ट्रेंड में है मैं उसे बुक नहीं करता, प्रोवाइडेड जनरल मार्केट स्टैंड मेरे फेवर में हो, जनरल मार्केट स्टैंड पॉजिटिव हो। बाकी stop loss as a rule में चाहे वो BLUECHIP SHARE हो, मिड कैप का कोई शेयर हो, स्मॉल कैप शेयर हो, कोई से भी कैप का शेयर हो, stop loss as a rule मैं पर्सनली लगाता हूं, क्योंकि किसी भी शेयर के पीछे की कहानी एक्चुअली उसमें क्या चल रहा है वो बाद में पता चलता है, पर उसका प्राइस इंटरनल न्यूज भी आपको पहले रिफ्लेक्ट कर देगा। मतलब क्या, देखिए आप और हम कितनी भी स्टडी कर ले और हम समझ ले कि यार हमने बहुत सारी फंडामेंटल स्टडी कर ली है, हमें पता है कि ये शेयर बेहतरीन है, बट अगर उसके अंदर कुछ गफला भी होगा ना, उससे आने में बहुत टाइम लग जाएगा, बट वो गफला आपको चार्ट्स पे, उसके चार्ट पैटर्न पे, उस शेयर के फॉलिंग प्राइस में पहले दिख जाएगा। सो, अगर कहीं पे भी stop loss हिट हो रहा है, चाहे वो कितना ही पसंदीदा और कितना ही बेहतरीन शेयर क्यों ना हो, मैं पर्सनली उसमें एग्जिट लेने की कोशिश करता हूं, बिकॉज जब कोई रूल होता है ना, रूल के कोई एक्सेप्शन नहीं होते। एक्सेप्शन मैं भी कई बार कर जाता हूं, बट वो मेरा इमोशनल पार्ट होता है जो मुझे फोर्स करता है किसी रूल में एक्सेप्शन अप्लाई करने में। जब मैं पांच बार एक्सेप्शन अप्लाई करता हूं ना, चार बार मुझे भी दुख होता है और ऐसा लगता है कि यार मैंने क्यों अप्लाई करा, और वो मैं अप्लाई भी सिर्फ इसलिए करता हूं क्योंकि एक बार मुझे बहुत खुशी हुई होती है। मतलब उस एक बार की खुशी के पीछे हम अपने रूल्स तोड़ने को रेडी हो जाते हैं। फाइनल डिसीजन होगा आपका। क्या आप भी ऐसे ही कुछ BLUECHIP SHARE में फंसना चाहते हैं या फिर अपने रूल फॉलो करना चाहते हैं? और जो आज के ब्लू चिप है, मतलब आज के ब्लू चिप जो कल भी ब्लू चिप रहेंगे, अगर वो कल भी ब्लू चिप है तो मैं उनके साथ हूं, अगर वो कल ब्लू चिप नहीं है तो मैं एटलीस्ट उनके पीछे नहीं पड़ूंगा। ये मेरी पर्सनल फिलॉसफी होती है। आपका अपना डिसीजन हो सकता है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ के आप अपने कंसल्ट कर सकते हैं और अपना डिसीजन बना सकते हैं। But as a rule stop loss मेरे हिसाब से चाहे वो स्मॉल कैप हो, मिड कैप हो, लार्ज कैप शेयर हो, ब्लू चिप कितना ही शेयर हो, हमें उसमें अप्लाई करना होगा, क्योंकि उसके पीछे की कहानी, अंदर की कहानी जब तक आपके और हमारे पास आएगी तब तक हो जाएगी बहुत ज्यादा देरी, और वो हमें पहले ही प्राइस एक्शन में दिख जाएगा। आपको जरूरत पड़े ना, बहुत सारे शेयर्स में आप निकाल के देखिएगा, कोई सा भी शेयर जो टूटा हो उसमें आपको पता चलेगा कि न्यूज बाद में आती है, प्राइस रिफ्लेक्ट आपको टेक्निकल चार्ट में पहले पता चलता है। प्राइस में पहले पता चल जाता है कि कुछ बड़े प्लेयर्स वहां से निकले, उनके पीछे पीछे मैं भी निकलने के लिए रेडी हूं। मैं कोई जिद पकड़ के नहीं बैठूंगा कि यार मुझे इस शेयर में loss हुआ है तो मुझे प्रॉफिट भी इसी शेयर से कमाना है। यह है मेरा पर्सनल प्रिंसिपल। आई होप आपको आया होगा मजा। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। सिर्फ पांच दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। बहुत छोटा कंसेप्ट है बट इतना इंपॉर्टेंट है जो आपको लाइफ लॉन्ग काम आने वाला है। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन क्लिक नहीं किया तो ऐसा ही कोई इंपॉर्टेंट वीडियो मिस हो जाएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक happy investing and I will see you very soon.